Dear, welcome to English by Jay Kumar Yadav. तो आज हम डिस्कस करेंगे indiancivilization and culture का ये सेकेंड लेक्चर होगा। अगर आप फर्स्ट लेक्चर नहीं देखे हैं तो वहाँ पे हम डिस्कस किए हैं राइटर के बारे में, तो महात्मा गांधी जी के बारे में द कंप्लीट जानकारी अगर आपको चाहिए तो फर्स्ट वीडियो देखिए। indiancivilization and culture का जो फर्स्ट लेक्चर हम डाले हैं वो पूरा महात्मा गांधी जी के बारे में ही वहाँ लिखा हुआ है। और ये जो बुक है रेनबो, रेनबो बुक की ये लाइन बाय लाइन हिंदी यहाँ पे आपको हम करेंगे, बिल्कुल एक भी लाइन को मिस नहीं करेंगे, लाइन बाय लाइन यहाँ पे हिंदी हम बताएंगे। और अगर आप चाहते हैं कि यहाँ पे जो क्लास चल रहा है इसका हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों में pdf चाहिए तो english by jay kumar yadav नाम से एक टेलीग्राम चैनल है, वहाँ पे ज्वाइन कर लीजिएगा तो आपको pdf मिल जाएगा। और यहाँ पे हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में link डाल देंगे, वहाँ से आप ज्वाइन कर लीजिएगा। तो अब हम स्टार्ट करते हैं। Now I am discussing indiancivilization and culture. और यहाँ पे जो है it is written by Mahatma Gandhi, हम पीछे डिस्कस कर चुके हैं। तो यहाँ पे देखिए कैसे पैराग्राफ नंबर 1 है, तो यहाँ पे हर एक पैराग्राफ को हम समझेंगे। I believe, मैं मानता हूँ, बिलीफ मीन्स क्या होता है, मानना। मैं मानता हूँ कि यहाँ पे बिलीव है, वर्ब है, ठीक। तो मैं मानता हूँ कि डैट द सिविलाइज, अच्छा द सिविलाइजेशन कौन सा, जो, अ, सिविलाइजेशन के पहले बात कर चुके हैं, यानी कि वही भारतीय सभ्यता की बात हो रहा है। इंडिया, इंडिया यहाँ पे क्या है, तो यहाँ पे इंडिया है सब्जेक्ट और हैज यहाँ पे वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, तो ये प्रेजेंट को रिप्रेजेंट करता है। तो प्रेजेंट we one means क्या, प्रेजेंट को रिप्रेजेंट करता है। और इवॉल्व्ड ये वी थ्री कंप्लीट एक्शन को रिप्रेजेंट करता है। तो यानी कि प्रेजेंट में एक्शन कैसा है, कंप्लीट है, तो ये विकसित हो गया है, प्रेजेंट में ये विकसित हो गया है। Is not to be beaten in the world, इसको जो है मतलब बीटेन नहीं किया जा सकता है। जब भी टू बी और वी थ्री आ जाए तो ये पैसिव वॉइस का सेंस देता है कि ये ऐसा नहीं हो सकता है। तो नॉट टू बी बीटेन का मतलब क्या हुआ कि इसको जो है मतलब नहीं हराया जा सकता या इसको नहीं चुनौती दिया जा सकता है। इन द वर्ल्ड, पूरे वर्ल्ड की बात करेंगे। पे जो इन प्रीपोजिशन है, इन प्रीपोजिशन, इसको, इसका यूज हम कहाँ करते हैं, मतलब एरिया के सेंस में करते हैं। तो वर्ल्ड में पूरा का पूरा एरिया होगा कि नहीं, एरिया कवर करा है, तो इसलिए यहाँ पे इन प्रीपोजिशन आया है। अगर एग्जामिनर हम होते ना तो यहाँ से कम एरर्स उठाते, इन के जगह ऑन लगा देते। तो ऐसे सोचना है। तो जिसका ग्रामर अच्छा होता है ना, जिसका ग्रामर अच्छा होता है ना, वो तो कुछ ही भी कर सकता है। तो हम जो पढ़ाते हैं बेसिक से एडवांस लेवल अपने क्लास में, एक बार पढ़ लीजिए, पूरे जीवन में ग्रामर नहीं पढ़ना पड़ेगा। अब देखिए कई बार होता है कि हम प्रोनाउंसिएशन पे कम ध्यान देते हैं, कम फोकस करते हैं, और हमारा काम होता है कि पहले आपको द कंप्लीट इंग्लिश आ जाए, इसके बाद आप अपना प्रोनाउंसिएशन अच्छा करें। ओके, नेक्स्ट यहाँ पे नेक्स्ट है नथिंग कैन इक्वल, अच्छा कुछ भी इक्वल नहीं हो सकता है। द सीड्स, अच्छा जो सीड्स में जो बीज, सोन मतलब क्या बोए हैं बाय आवर एंसेस्टर्स, एंसेस्टर्स का मतलब होता है हमारे पूर्वजों द्वारा, तो बाय मतलब क्या बाय, अच्छा यहाँ पे एंसेस्टर्स क्या है, नाउन है। अच्छा ये आवर क्या हुआ, ये नाउन में डिटेल्स ऐड करा है, बताए थे जो नाउन या प्रोनाउन में डिटेल्स ऐड करता है ना वो एडजेक्टिव होता है। तो यहाँ पे आवर क्या है, एडजेक्टिव है। ओके, आवर एंसेस्टर्स। अच्छा नथिंग कैन बी इक्वल, कुछ भी इक्वल नहीं हो सकता है। द सीड्स, अच्छा जो सीड जो मतलब सोन, सोन बाय आवर एंसेस्टर, जो हमारे जो पूर्वज है जो बीज बो के गए हैं अपने सिविलाइजेशन में, भारतीय सभ्यता में, उसकी बात करेंगे तो उसका इक्वल कोई नहीं, मतलब उसके इक्वल कोई नहीं हो सकता, नथिंग। तो ये हमारे पूर्वज जो है ना वो मतलब क्या एक ऐसा सभ्यता बनाए गए हैं जिसकी बात ही क्या करना है, इसका मीनिंग यहाँ पे ये आ रहा है। नेक्स्ट अब यहाँ पे देखिए रोम जो है वेंट, अच्छा रोम जो है विलुप्त हो गया, चला गया, कहाँ चला गया? अच्छा रोम नहीं चला गया, रोम की जो सभ्यताएँ थी ना वो चला, चला गया, वो नष्ट हो गया। जो उसकी पहली सभ्यताएँ कुछ थी वो नष्ट हो गया, यानी कि वो किसी दूसरे सभ्यता में मिल गया होगा। और ग्रीस जो है share, Greece shared same fate, और ग्रीस का भी वही हाल हुआ। The might of the pharaohs was broken, यानी कि, अ, ग्रीस का भी वही हाल हुआ, फिरौन के बल टूट गए। The might of the pharaohs was broken, इसके बल ही टूट गए। और जापान जो है हैज, या फिर से हैज प्लस we three, Japan बन गया, हैज बिकम क्या बन गया, वेस्टर्नाइज बन गया, पश्चिमी सभ्यताओं जैसा बन गया। और ऑफ चाइना, चाइना की नथिंग कैन बी सेड, कुछ भी नहीं कह सकते हैं चाइना के बारे में। चाइना के बारे में सबको पता है ना वहाँ की क्या सभ्यता है, तो इसके बारे में कहना ही क्या है। ओके, यहाँ पे बट लेकिन इंडिया इज स्टिल, लेकिन भारत अभी भी क्या है, स्टिल है, ये महात्मा गांधी जी बोल रहे हैं। ओके, सम हाउ और अदर, कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं या किसी ना किसी तरह से साउंड एट द फाउंडेशन, कहीं ना कहीं जो भारत है अपने, अ, सिविलाइजेशन पे, अपने सभ्यता पे क्या है, अड़ा हुआ है, खड़ा है, अपने बेस पे, अपने नींव पे खड़ा है, इसका मीनिंग ये आ रहा है। लेकिन अगर अभी की दौर की बात करेंगे तो ये महात्मा गांधी जी लिखे थे उस टाइम तो ठीक था, लेकिन अभी जो है कुछ हमारे कंट्री में भी, कुछ हमारी सभ्यता में भी क्या चेंजेज आ रहे हैं। जैसे यहाँ पे, अ, पहनावा को देखेंगे बहुत कुछ तो चेंजेज आ रहे हैं। तो ये जो है हमारी गर्व की बात है जो हम भारतीय सभ्यता को ही अपनाए रखें, किसी भी तरह से किसी वेस्टर्नाइज या पश्चिमी सभ्यताओं को नहीं अपनाएं, ये हमारे लिए गर्व की बात होगा। लेकिन कहाँ कोई सुनने वाला है, बात तो यहाँ तक है। जो हमारी सभ्यता है उस पर हमें गर्व था और आगे भी हमें गर्व होगी अगर हम अपनी सभ्यताएं को बनाए रखेंगे। द पीपल ऑफ यूरोप, अच्छा यूरोप को जो लोग हैं, लर्न मतलब सीखा, क्या सीखा, देयर लेसन, अच्छा कौन सा lesson, from the writing of the man of Greece और रोम। अच्छा यहाँ पे बोल रहा है कि पीपल ऑफ यूरोप, यूरोप के लोग जो है वो सीखा किसके लेसन, किसके लेसन, फ्रॉम द राइटिंग जो लिखा था, ऑफ किसके द्वारा, मैन ऑफ ग्रीस और रोम के द्वारा जो लिखा गया था ना, उसी लेसन से उन्होंने सीखा। क्या सीखा कि, अ, विच एग्जिस्ट, जो मतलब एग्जिस्ट करता है no longer in the their, uh, former glory, जिस जो अभी क्या है, जो पहले की पूर्व महिमा में जिसकी सभ्यता नहीं है, पहले की तरह नहीं है, तो उसी के लिखावट से सीखा, अ, कि जो उ-, उन्होंने जो गलती किया ना वो हम नहीं दोहराएंगे, नहीं तो मेरा भी वही हाल होगा जो यहाँ पे रोम वाले का हुआ था और ग्रीस वाले का हुआ था। इसकी, इसकी सभ्यता की बात करेंगे, सिविलाइजेशन की बात करेंगे, तो इसका सभ्यता क्या हुआ, एकदम डूब गया, मतलब, अ, बोलेंगे ना उसका जो पूर्व की महिमा में नहीं रहा, पहले की तरह नहीं रहा, ये बोल रहा है। नेक्स्ट, अब यहाँ पे इन ट्राइंग टू लर्न, अच्छा इस सब में क्या है, ये सीखने के प्रयास किया, फ्रॉम दैम उससे सीखने का प्रयास किया कि द यूरोपियंस जो है, जो देखिए यहाँ पे यूरोपियंस, यूरोपियंस से पहले दो आ गया, इसका मीनिंग क्या आएगा, पूरे यूरोपियंस के लोग की बात हो रहा है। द यूरोपियंस इमेजिन मतलब क्या कल्पना करते हैं, दैट दे विल अवॉइड, वो अवॉइड करेंगे, वो क्या करेंगे, अवॉइड करेंगे। अच्छा mistakes, the mistake, the mistake का मतलब हुआ कि जो मिस्टेक पहले कोई कर के आए हैं उसी को द से क्या कर दिए, एम्फेसाइज कर दिए कि वही मिस्टेक्स की बात हो रही है जो पहले कोई कर किया है। तो जो रोम वाले किए थे और कौन किए थे, रोम वाले किए थे, ग्रीस वाले किए थे, तो वो द मिस्टेक मतलब यहाँ पे द मिस्टेक्स का मतलब हुआ कि वो अवॉइड कर रहे हैं, वो अवॉइड करेंगे, अ, किस मिस्टेक को, जो पीछे किए हैं ग्रीस वाले और रोम वाले, उसको ये नहीं दोहराएंगे। ओके, ऑफ यहाँ पे लिखा भी है ग्रीस एंड रोम जो किया है। Such is their pitiable condition, यही इसकी क्या है, दयनीय स्थिति है, यही इसकी क्या है, दयनीय स्थिति है। तो ये पैराग्राफ वन एंड हुआ। अब हम आते हैं पैराग्राफ नंबर टू पे। पैराग्राफ टू इन द मिड्स, देखिए इन द मिड्स का मतलब होता है कि इन सभी के बीच क्या है, ऑफ ऑल दिस, इन सभी के बीच India remains immovable and that is her glory. जो भारत है वो क्या है, मतलब इमूवेबल है, एंड यही हमारी क्या है, महिमा है। इन सभी के बीच भारत क्या है, अचल रहा है और यही उसकी महिमा है, मतलब इधर से उधर टच से मस्ट नहीं हुआ है। तो भारतीय जो सभ्यता है क्या है, एकदम बिल्कुल इमूवेबल है, इसलिए ये क्या है, हमारी ये ग्लोरी है, ये मेरे लिए गर्व की बात है। Next, it is a charge, यह एक आरोप है। चार्ज मीन्स क्या होता है, आरोप। अगेंस्ट मतलब क्या, खिलाफ, इंडिया के खिलाफ एक क्या है, तो आरोप है। डैट हर पीपल, जो पीपल उसके लोग हैं, आर सो अनसिविलाइज्ड मतलब क्या है, अशिक्षित है, इग्नोरेंट है और स्टोलिड है मतलब मूर्ख है। ऐसा क्यों? That it is not possible to induce them to adopt any changes. अब देखिए यहाँ पे मतलब हमारे खिलाफ क्या है, एक आरोप है, इंडिया के खिलाफ क्या है, एक आरोप है कि उसके जो लोग हैं ना वो क्या है, अनसिविलाइज है, अशिक्षित है, इग्नोरेंट है। इग्नोरेंट का मतलब होता है अज्ञानी है, स्टॉलिड है, मूर्ख है। अब इसका रीजन क्या दिया है कि उसके जो लोग हैं, that it is not possible, कि संभव नहीं है टू इंड्यूस करना, प्रोत्साहित करना देम उन लोगों को टू एडॉप्ट एनी चेंजेस। ये सभ्यता के बारे में बोला कि भारतीय सभ्यता जो है, जो हम लोग अभी रह रहे हैं भारतीय सभ्यता, अशिक्षित है, इग्नोरेंट है, यानी कि अज्ञानी है। ऐसा क्यों बोल रहा है कि आ, किसी भी तरह से ये लोग जो है पुरानी सभ्यता में ही जीते हैं, यानी कि भारत के बारे में बोल रहा है कि ये भारत के जो लोग हैं वो पुरानी सभ्यता में ही जीते हैं। हमारी पहनावा लीजिए, हमारे जो संस्कार है, वो रिस्पेक्ट करने की जो मतलब हम लोग क्या होती है, एक हैबिट होती है, तो वो सब कुछ जो हमारी भारतीय सभ्यता सिखाती है वो द बेस्ट है हम लोगों के लिए। लेकिन विदेशी को ऐसा लगता है कि ये लोग क्या है, वो पकड़ के रखे हैं, वो चेंज नहीं चाहते। हम चेंज क्यों चाहेंगे, हमारा बेहतर सभ्यता है, हमारा बेहतर सिविलाइजेशन है, तो हम चेंज क्यों चाहेंगे। तो वो भी ये आरोप लगाए हैं वो बिल्कुल ही गलत है। हम लोग जिस भी सभ्यता में जी रहे हैं ना, वो इंडियन सभ्यता है, indiancivilization है, द बेस्ट है। देखिए हम लोग का सब कुछ जो है रिस्पेक्ट करने की जो अदा होती है, एक वो पहनावा होता है, वो बात करने का ढंग होता है, वो सब कुछ जो है एक यूनिक है। तो indiancivilization बिल्कुल क्या है, यूनिक है। तो पीछे भी बताया ना कि जितना भी सभ्यता था, रोम का मिट गया, ग्रीस का मिट गया, सब मिट गया, लेकिन इस सभी में जो अगर indiancivilization की बात करेंगे, भारतीय सभ्यता की बात करेंगे, तो ये क्या है, इमूवेबल है, ये क्या है, बिल्कुल स्थिर है, इधर से उधर नहीं हुआ। इसलिए अगर हम लोग इमूवेबल है नहीं अपना रहे हैं, तो यहाँ भी एक दिया कि नहीं ये लोग मूर्ख है, ये किसी भी चेंजेस को नहीं चाहता है, तो बोलने वाला ही मूर्ख है। तो ऐसा ही महात्मा गांधी जी आगे बोलेंगे कि ये, ये जो भी चार्ज लगाया है, ये जो भी आरोप लगाया गया है, ये क्या है, एकदम बिल्कुल झूठ है। तो यहाँ पे आप आगे देखते हैं। अब यहाँ पे देखिए, it is charge really against our merit. यहाँ पे महात्मा गांधी जी बोल रहे हैं ये जो क्या है, ये जो मतलब आरोप है रियली में हमारे मेरिट योग्यता के खिलाफ है। व्हाट वी हैव टेस्ट, जो भी हमने टेस्ट किया है एंड पाया है, फोन मतलब क्या पाया है, True on the anvil of experience, on the anvil यानी कि क्या, ऑफ एक्सपीरियंस, अपने एक्सपीरियंस के निहाई पर, वी डेयर नॉट चेंज, हमें, अ, कोई चेंज नहीं करे, कोई चेंज करने की साहस ना ही करे तो बेहतर है। यहाँ पे महात्मा गांधी जी क्लियरली बोल दिए हैं कि जो भी ऐसा बोलते हैं कि, अ, हम लोग किसी की बात में नहीं आते हैं, कुछ भी चेंज नहीं चाहते हैं, इसलिए हमको बेवकूफ़ बोलना, हमको अज्ञानी बोलना, मूर्ख बोलना, ये जो भी बोलते हैं ये हमारे जो है योग्यता के खिलाफ क्या है, आरोप है, ऐसे महात्मा गांधी जी बोलते हैं। नेक्स्ट, मेनी ट्रस्ट जो है, कई सारे ट्रस्ट यानी कि many thrust their advice upon India. अच्छा, कई ऐसे ट्रस्ट है जो अपना एडवाइस थोपी है भारत पे। क्या थोपी है? एडवाइस थोपी है कि आप लोग चेंज हो जाइए ना, आप लोग चेंज हो जाइए ना, क्या हमारी सभ्यता चेंज कर ले आप जो है। देखिए सी रिमेन्स, फिर भी जो है हम लोग क्या रहे, ऐसे स्थिर रहे, हम लोग नहीं चेंज हुए। दिस इज हर ब्यूटी, यही तो हमारी सुंदरता है कि हम चेंज नहीं होते, हम क्यों चेंज हो जाए। किसी के कहने में बोलेगा कि आज मेरे सभ्यता में ये हो रहा है, आप मान लीजिए ये करिए, तो क्या हम कर लेंगे? बिल्कुल नहीं करेंगे। It is the seat anchor of our hope, अगर कि यही हमारे उम्मीद की मुख्य आधार है। It is the seat anchor of, anchor of our hope, यही मतलब क्या है, हमारे उम्मीद की मुख्य आधार है। तो पैराग्राफ टू भी यहाँ पे खत्म हुआ। अब आते हैं, देखिए पैराग्राफ नंबर थ्री क्या कहता है, civilization is that mode of conduct, मतलब वह आचरण है जो इंसान को कर्तव्य का पथ बताती है। Civilization is that mode of conduct which points out, जो व्याख्या करती है, जो बताती है, to man the, uh, path of duty, यानी कि इंसान का पथ बताती है। Next, performance of duty and observance of morality are convertible terms. और यहाँ है कि कर्तव्यों का प्रदर्शन, परफॉर्मेंस किसका प्रदर्शन, ऑफ ड्यूटी यानी कि ड्यूटी, कर्तव्यों का प्रदर्शन, and observance of morality, observance का मतलब होता है नैतिकता का पालन। यहाँ पे देखिए ऑब्जर्वेंस मतलब क्या, पालन, और यहाँ पे, अ, नैतिकता का पालन, क्या होता है, कर्तव्यों का प्रदर्शन और नैतिकता का पालन परिवर्तनीय नियम है। Performance of duty and observance of morality are convertible terms. यहाँ देखिए टू ऑब्जर्व मोरालिटी यानी कि नैतिकता का क्या, ऑब्जर्व करना, पालन करना। तो नैतिकता का जो पालन करना है is to attain mastery over our minds and our passions. नैतिकता का पालन करना हमारे मन और हमारे जुनून पर स्वामित्व प्राप्त करता है, मास्टरी प्राप्त करता है, स्वामित्व प्राप्त करता है, इसका मतलब स्वामित्व होगा, मास्टरी प्राप्त करता है। टू ऑब्जर्व मतलब क्या, पालन करना, मोरालिटी पे पालन करना, इसका मीनिंग ये आ रहा है। यहाँ पे नेक्स्ट देखते हैं, वी नो आवर सेल्फ, ऐसा करने से हम खुद को जानते हैं। अच्छा, यहाँ पे we know जानते हैं, यहाँ पे आवर सेल्फ्स का मतलब खुद को जानते हैं। द गुजराती जो है, गुजराती, देखिए गुजराती से पहले दो लग गया, इसका मतलब होगा कि गुजराती लोग की बात कर रहा है। यहाँ पे क्या, गुजराती लोग की बात कर रहा है। The Gujarati equivalent for civilization means good conduct, इसका मीनिंग क्या होगा कि गुजराती में सभ्यता का जो है समानार्थ अर्थ है अच्छे आचरण। यहाँ पे वही गुड कंडक्ट का मतलब क्या होगा कि अच्छे आचरण। द गुजराती जो है equivalent for civilization means क्या, उसका सिविलाइजेशन का मतलब, सभ्यता का मतलब क्या होता है, गुड कंडक्ट होता है वहाँ पे गुजराती। यहाँ पे नेक्स्ट तो दोस्तों इसी के साथ आज की क्लास को यहीं पे समाप्त करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस तरह का वीडियो मिलता ही रहेगा। तो अब हम जल्द ही मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में इसका थर्ड पार्ट लेकर के। बाय बाय दोस्तों एंड टेक केयर।